सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और अध्याय पांच में आगे बढ़ते हुए अब हम उदाहरण छह करेंगे। तो कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ, हम लोग यहाँ पे अच्छे से समझेंगे, थोड़ा सा पेशेंस रखना, आपके नोट्स भी बन जाएंगे और आपको समझ भी आ जाएगा। देखो सवाल में आपको क्या दिया गया है कि क्या संख्याओं की सूची पांच ग्यारह सत्रह तेईस डैश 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 का कोई पद तीन सौ एक है, और अगर है तो क्यों। तो सबसे पहले तो जो हमें संख्याओं की सूची दी गई है ये एपी है या नहीं, इसको हम चेक करेंगे। तो हम लिखेंगे दी गई संख्याओं की सूची, बताइए कौन सी दी गई है। ये देखो पांच कॉमा ग्यारह कॉमा सत्रह कॉमा तेईस, इसके बाद आपको डैश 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 लगा देना है। ये संख्याओं की सूची है, लेकिन हमें चेक करना है कि क्या ये समांतर श्रेणी है। तो क्या करना पड़ेगा, देखो ये पहला पद है, ये दूसरा पद, ये तीसरा पद और ये चौथा पद। तो हम सभी के बीच का अंतर निकालेंगे। सबसे पहले हम दूसरे पद में से पहला पद घटाएंगे। एपी चेक करने का यही तरीका रहता है। तो ग्यारह में से पांच घटाएंगे, कितना बचा, छह बचा, ठीक है। अब हम तीसरे पद में से दूसरा पद घटाएंगे, A three minus A two. तो तीसरा पद अपना कितना है बताओ, सत्रह है ना, सत्रह लिख दो, माइनस दूसरा पद क्या है, ग्यारह। अब बताओ सत्रह में से ग्यारह घटाओगे तो कितना आएगा, छह ही आएगा ना, तो ये आ गया। अब इसके बाद जब ये छह आ गया, ये छह आ गया, तो इसको भी आखिरी वाले को भी चेक कर लो। तो तेईस में से यानी कि चौथे पद में से तीसरा पद यानी सत्रह घटा देंगे। तो यहां पे हम लिखेंगे कि चौथा पद माइनस तीसरा पद। चलिए चौथा पद क्या है, तेईस, इसमें से घटाना किसको है, तीसरे पद को यानी कि सत्रह को। तो तेईस में से सत्रह घटाओगे तो ये भी छह ही आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये संख्याओं की सूची एपी है क्योंकि इनके बीच में समान अंतर है। तो हम लिखेंगे कि चूंकि A two minus A one बराबर है A three minus A two के, और ये भी बराबर है A four minus A three के, और इन सभी का उत्तर कितना है, छह। इसलिए दी गई संख्याओं की सूची एक एपी है। दी गई संख्याओं की सूची क्या है, एक एपी है।
एपी मतलब क्या होता है बताओ इंग्लिश में? Arithmetic progression. अब जब एपी है तो लिखेंगे जिसका प्रथम पद, जिसका प्रथम पद, प्रथम पद ए बराबर, बताओ कितना है प्रथम पद, ए बराबर पांच, और सार्वंतर और बता दो, चलो सार्व अंतर बता दोगे ना, सार्वंतर डी बराबर ये आया है सबका छह। अब इन्होंने पूछा है कि क्या इसका कोई पद 301 है, तो हम लिखेंगे कि माना एन वा पद 301 है, ऐसा मान लेते हैं, अगर होगा तो पता चल जाएगा। तो माना एन वा पद या माना ए एन बराबर कितना है 301, तो यहां पे हम लिख लेंगे 301। लेकिन ए एन का जो फॉर्मूला है वो आपको बिल्कुल याद कर लेना है। क्या होता है, A plus N minus one into D, तो ये ए एन का फॉर्मूला, और बराबर कितना है, तो बराबर है 301। चलो अब ए का मान बताओ कितना है, ए का मान पांच है, तो ए की जगह पे कितना रखोगे पांच, प्लस है तो प्लस लगा देना। फिर एन माइनस वन ज्यों का त्यों, क्योंकि इनका कोई मान नहीं है, लेकिन डी का मान तो छह है ना, तो डी की जगह पे छह रख दो और बराबर कितना रख दो 301। ठीक है, अब ये जो पांच है इसका इस तरफ पक्षांतर कर लेंगे तो ये बचेगा एन माइनस वन और यहां पे आएगा छह और बराबर, और ये 301 और ये प्लस का पांच इस तरफ लेके आ जाओ तो किसका हो जाएगा, माइनस का पांच हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे तो एन माइनस वन और छह ज्यों का त्यों, 301 में से पांच को घटाना है तो यहां पे बचेगा 301 में से पांच हम घटाएंगे तो बचेगा दो सौ छियानवे। ठीक है, दो सौ छियानवे बचेगा क्योंकि एक के मान लेते हैं ग्यारह, ग्यारह में से पांच जाएंगे तो छः। अब यहाँ पे एक उधार ली थी तो उनतीस में से एक गया है तो उनतीस बचे। अब ये छह गुणा में है तो गुणा वाली संख्या बटे में, तो एन माइनस वन बराबर दो सौ छियानवे और बटे कितना हो जाएगा छः। अब छः से तो ये कटेंगे नहीं, तो एक काम करो दो से काट के देखो, दो तिया छः, तीन बार में कट गया। अब ये देखो दो एकम दो, दो चौके आठ, तो नौ में से आठ चले गए बचा एक, हो गए सोलह, दो अट्ठे सोलह, यानी कि एन माइनस वन बराबर एक सौ अड़तालीस और बटे कितना हो गया तीन।
अब ये जो एक है इसका पक्षांतर इस तरफ कर लेंगे तो n बराबर हो जाएगा एक सौ अड़तालीस बटे तीन प्लस का एक, ठीक है, ये माइनस का है इस तरफ आ गया, तो n बराबर हो जाएगा एक सौ अड़तालीस प्लस तीन एकम तीन और बटे कितना तीन। एक सौ अड़तालीस में तीन जोड़ोगे तो एक सौ इक्यावन और बटे तीन, अभी भी ये तीन से नहीं कट रहा, इसका मतलब है ऐसा कोई भी मान नहीं है, क्योंकि n का एक पूर्ण संख्या मान आनी चाहिए, ना दशमलव में ना कुछ, तो ये तो कट ही नहीं रहा। तो यहाँ पे हम इस सवाल को छोड़ेंगे और नीचे लिखेंगे कि यहाँ n एक धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए। क्या होना चाहिए? धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए, लेकिन ये नहीं है, ठीक है। तो आगे लिखेंगे कि अतः 301 दी गई सूची का पद नहीं है, दी गई सूची का पद नहीं है। जो पूछा गया था वो आंसर हो गया। अब आप इसको अच्छे से नोट कर लो, ठीक है, यहां से लिखना स्टार्ट करो, इसके बाद फिर ये, फिर इसके बाद यहाँ पे और फिर ये। तो इसका रिवीजन कर लेना अच्छे से, बाकी ये सवाल बन जाएगा, काफ़ी आसान है। बस रिवीजन प्रैक्टिस ज़्यादा ज़रूरी होती है, जितना अभ्यास करोगे उतना ही सवाल अच्छे से कर पाओगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.